जबरदस्त।
आप भी काम करते हैं क्या?
जी हम भी काम करते हमको उम्र था पचपन साल के ऊपर हो गया।
कितना है उम्र, कितना है? पचपन। कितना पैसा कितना मिलता है?
हमको तीस दो रुपया तीस पैसा देता है।
क्या काम क्या करते हैं आप?
बोरा उठाते हैं।
बोरा उठाते हैं।
जी।
देख लीजिए पचपन साल के हैं और बोरा उठाते हैं, जाता है तो पैसा खाता कौन है?
पैसा ठेकेदार ही खाता है ना, ठेकेदार बोलता है इतना ही मिलेगा, हाँ इतना ही पे काम करना है तो करो, नहीं तो हम दूसरा लेबर।
हाँ, इतना ही मिलेगा। और दोस्तों हमारे पीछे आप देख रहे हैं, ये जितने भी दिख रहे हैं आपको सभी ये मजदूर हैं और ये लोग काफी परेशान हैं। परेशानी का क्या वजह है इन्हीं से जानेंगे। क्या दिक्कत है, आप लोग क्यों ऐसे खड़े हैं?
दिक्कत यह है, उचित मजदूरी नहीं दिया जा रहा है, मांगने पर बाहर किया जा रहा है ठेकेदारों के द्वारा।
उचित मजदूरी कितना है?
उचित मजदूरी जो है सरकार के श्रम संसाधन विभाग बिहार सरकार के अधिसूचना के अनुसार इकतालीस किलो से पैंसठ के जी के बीच में जो हम लोग वजन में काम करते हैं, प्रति बैग जो है ग्यारह रुपये है।
अच्छा, हम्म, हाँ, अच्छा,
ग्यारह रुपये यहाँ दर्शाया हुआ आप देख सकते हैं, चिट्ठी है ये, ये महामहिम का चिट्ठी है, महा ये जो है एक चार तेईस का, एक चार तेईस का पास हुआ है, जो महामहिम के द्वारा है, यहाँ पे वजन में है एक इकतालीस किलो से पैंसठ किलो तक का प्रति बोरी ग्यारह रुपये।
थोड़ा सा पास से दिखाइएगा। हाँ, मतलब इकतालीस किलो से लेकर पैंसठ किलो तक कितना देगा पैसा, कितना देगा?
वजन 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 है प्रति बोरी ग्यारह रुपये, प्रति बोरी ग्यारह रुपये।
हाँ, प्रति, अच्छा, प्रति बोरी ग्यारह रुपये।
ये वजन में हम लोग को काम करना है, वजन करके देना है, ठीक है, लोडिंग अनलोडिंग जो भी हो।
हाँ, अच्छा, हाँ हाँ हाँ
इसमें गवर्नर साहब का साइन भी है, ये सब चिट्ठी निकला हुआ है।
हाँ।
इसके एवज में इसके अनुसार ये लोग पैसा उठाते हैं, जबकि Bihar state food and civil supplies corporation के द्वारा सीएमडी जो है मुख्य प्रबंधक, इनका चिट्ठी भी आया हुआ है, जो सभी जिला के जिला अधिकारी।
तो हर जिला में जब आया हुआ है तो फिर आप लोग का पैसा कौन खाता है?
पैसा कौन खाता है? ठेकेदार बोलता है जो वहाँ लगता है वहाँ सबको देना पड़ता है, पता नहीं कहाँ देना पड़ता है। आप लोग
ये ये तो सिर्फ आप लोगों के लिए आता है, मजदूर के लिए आता है, तो पैसा खाता कौन है?
पैसा ठेकेदार ही खाता है ना, ठेकेदार बोलता है इतना ही मिलेगा, हाँ इतना ही पे काम करना है तो करो, नहीं तो हम दूसरा लेबर रखेंगे।
हाँ, इतना ही मिलेगा।
तो हमने बोला भी ठेकेदार साहब को, जो आप ऐसा नोटिफिकेशन बताइए जो सरकार के द्वारा पास है, जो हमको आप हटा सकते हैं, क्योंकि हमने बरसों से रिकॉर्ड है, सत्तर से ही हम लोग हमारे दादा परदादा करते आ रहे हैं, हमारे पिताजी किए, हम लोग कर रहे हैं, उसका सारा रिकॉर्ड है, कितना माल हमने उतारा, कितना इशू किए, सब रिकॉर्ड है, रजिस्टर है।
हाँ हाँ, अच्छा, हम्म। देखिए बात तो इनका बिल्कुल सही है, अगर ठेकेदार डायरेक्ट मुंह से बोले तो क्यों मजदूर माने? उनके पास कोई सबूत तो होना चाहिए, जो क्या सबूत है जो इन लोगों को काम से निकाल रहे हैं आप लोग? और हाँ, क्या दिक्कत है?
क्या कसूर है? कसूर क्या है? हम लोग तो सकुशल काम कर रहे हैं, जो काम है हम लोग काम कर
बिल्कुल नहीं तो आप लोग उचित मजदूरी मांग रहे हैं ना, ये नहीं मांगते तो आप लोग को काम से नहीं हटाया जाता, नहीं हटाया जाता ना।
मांग रहे हैं जी, नहीं नहीं हटाया जाता।
अगर आप लोग उचित मजदूरी नहीं मांगते तो काम से हटाया जाता, नहीं हटाया जाता
नहीं हटाया जाता।
नहीं जाता नहीं।
ना। आप लोग उचित पैसा मांग रहे हैं इसलिए निकाला जाता, यही रीजन है सबसे बड़ा।
हाँ, इसीलिए निकाला जा रहा है मैडम, सबसे बड़ा यही रीजन है।
अब क्या चाहिए आप लोग को, चाहिए क्या?
हम लोग को क्या चाहिए? जो काम कर रहे हैं उचित मजदूरी चाहिए, इसी से दिन हमारा जो है घर गृहस्थी चलेगा ना।
हाँ देखिए सरकार जी, सरकार देती है ऊपर से इन लोगों के लिए, अगर एक बोरा ये लोग उठाते हैं तो एक बोरा पर ग्यारह रुपया, क्या मैं सही बोल रही हूँ?
जी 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 सही बात जी।
एक बोरा पर ग्यारह रुपया। लेकिन नहीं, ठेकेदार लोग क्या करता है?
ठेकेदार तो दो रुपये साठ पैसे देते हैं,
कितना?
आप लोग को कितना देते हैं? कौन, कहाँ से हैं आप?
तीन रुपया पच्चीस पैसा दल सिंह से दल सिंह से।
आप कहाँ से हैं? दलसिंह सराय से। आप कहाँ से हैं?
पटोरी से दो रुपया तीस पैसा बोरी मिलती है।
पटोरी से। कितना मिलता है? एक बोरा पे दो रुपया तीस पैसे।
हाँ जी हाँ।
आप कहाँ से हैं?
रोसड़ा से हैं।
कितना मिलता है आप?
दो रुपया तीस पैसा मिलता।
दो रुपया तीस पैसा। आप दलसिंह सराय से हैं, तीन रुपया पच्चीस पैसा।
जी।
आप कहाँ से हैं?
पटोरी दो रुपया तीस पैसा।
कितना मिलता है? देखिए यहाँ पर जो भी मजदूर हैं, कोई पटोरी से है, कोई दलसिंह सराय से है, कोई रोसड़ा से है, इन लोगों का कहना है जो अगर ज्यादा से ज्यादा जाता है तो मात्र चार रुपया तक जाता है। दलसिंह सराय के जो मजदूर हैं उनको मिलता है अगर एक बोरा उठाते हैं तो तीन रुपया पच्चीस पैसा, लेकिन सरकार के द्वारा इन लोगों को भेजा जाता है एक बोरा पर ग्यारह रुपया। लेकिन इसमें पैसा खाता कौन है ये समझने वाली बात है। आप लोग का पैसा कौन खा रहा है?
ठेकेदार खा रहा है।
ठेकेदार खा रहा है।
जी।
क्यों खा रहा है?
अब उन्हीं को मर्ज़ी न क्या खा रहे हैं कैसे खा रहे हैं।
क्या बाबा थोड़ा पास आइए।
ज़बरदस्त।
आप भी काम करते हैं क्या?
जी हम भी काम करते हमको उम्र तो पचपन साल के ऊपर हो गया।
कितना है उम्र, कितना है? पचपन साल का उम्र है।
हाँ।
कितना पैसा कितना मिलता है?
हमको ती दो रुपया तीस पैसा देता है।
क्या काम क्या करते हैं आप?
बोरा उठाते हैं।
बोरा उठाते हैं।
जी।
देख लीजिए पचपन साल के हैं और बोरा उठाते हैं और इनको पैसा कितना मिलता है?
दो रुपया तीस पैसा।
दो रुपया तीस पैसा। कहाँ से हैं आप?
अब हसनपुर से।
हसनपुर से हैं।
हाँ।
देखिए एक बोरा उठाएंगे तो दो रुपया तीस पैसा मिलता है। फंस रहे हैं,
फंस रहा उल्टा फंसा रहा है हम ही और लोग को।
आप ही लोग को फंसा रहा है।
हाँ हाँ।
बड़ा लोग अगर रहते तो ऐसा कुछ नहीं होता, कुछ नहीं करता।
कुछ नहीं करता।
आप लोग गरीब हैं इसलिए आप लोगों के साथ इसलिए दबा रहा है।
इसीलिए दबा रहा है। जी।
क्या चाहते क्या हैं आप लोग?
हमको आर के उचित मजदूरी दे दे।
थोड़ा सा पास आप आइए, पास आइए थोड़ा सा। क्या चाहिए आप?
हम लोग को सरकार के द्वारा जो निर्धारित की गई है वह उचित न्यूनतम मजदूरी बैंक अकाउंट के माध्यम से सभी श्रमिक गण को बैंक अकाउंट के माध्यम से भुगतान हो, जिसमें कोई बार्गेनिंग नहीं हो सके। यही हम लोग सरकार से शुक्र गुंजाइश करते हैं कि हम लोगों को उचित मजदूरी दिया जाए।
देखिए बस ये लोग इतना ही चाहते हैं कि मात्र हमें जो सरकार के द्वारा दिया जाता है पैसा उतना ही मिले, इससे ज्यादा ये कुछ नहीं चाहते हैं। लेकिन अगर ये उचित मजदूरी मांगेंगे तो इन लोगों को ठेकेदार काम से निकाल देगा और कहीं ना कहीं निकाल ही दिया है, क्योंकि ये लोग दो दिन से यहाँ पर हैं और इन लोगों के हक को, इन लो-, इन लोगों के पैसे को भी खाया जा रहा है। बाकी आप लोग इस पर क्या सोचते हैं जरूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, मैं फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।